सच्चाई और अनुशासन की समझ lokmanyatilak को बचपन से थी। उनके बचपन का एक प्रसंग काफी प्रसिद्ध है। इसके मुताबिक एक दिन उनकी कक्षा के कुछ छात्रों ने मूंगफली खाकर छिलके फर्श पर बिखेर दिए। टीचर ने जब यह देखा तो वे आगबबूला हो गए। इस घटना के बाद सभी छात्र सहमे हुए थे। टीचर ने जब इस बारे में सबसे पूछा तो किसी ने अपनी गलती नहीं स्वीकारी। इस पर टीचर ने पूरी कक्षा को सजा देने का फैसला किया। उन्होंने प्रत्येक छात्र से अपना हाथ आगे बढ़ाने को कहा और एक एक कर सबकी हथेली पर जोर जोर से बेंत जड़ दी। जब तिलक की बारी आई तो उनके चेहरे पर डर का भाव बिल्कुल नहीं था। उन्होंने अपना हाथ आगे नहीं बढ़ाया, बल्कि उसे बगल में दबा लिया और बोले, मैंने मूंगफली नहीं खाई है, इसलिए बेंत भी नहीं खाऊंगा। टीचर यह देखकर सन्न थे। उन्होंने गुस्से से फिर पूछा, तुमने नहीं खाई तो सच सच बताओ कि मूंगफली किसने खाई है? मैं किसी का नाम नहीं बताऊंगा और बेंत भी नहीं खाऊंगा, तिलक ने कहा।